हेलो दोस्तों, मैं सचिन कुमार आपके अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत करते हैं। जैसा कि दिखाया गया थंबनेल में, सामान्य विज्ञान की क्लास शुरू करने जा रहे हैं, जो उत्तर प्रदेश रेडियो ऑपरेटर तथा असिस्टेंट ऑपरेटर के लिए बहुत ही कारगर साबित होगी। तो देर न करते हुए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे सारणी को, जिसमें भौतिक विज्ञान को कवर करेंगे। तो भौतिक विज्ञान के सबसे पहले हम देख लेते हैं कौन कौन से चैप्टर होंगे, जिसमें भौतिक विज्ञान में पहला चैप्टर है मात्रक तथा इकाई, और दूसरा चैप्टर है मापक यंत्र एवं उसके पैमाने, तीसरा है यांत्रिकी, चौथा है गुरुत्व के अधीन गति, पांचवा है स्थूल पदार्थों के गुण, छठा है प्रकाश, सातवां है ऊष्मा एवं ऊष्मा गतिकी, आठवां है तरंग गति और नौवां है ध्वनि। दसवें में हम कवर करेंगे विद्युत धारा को, उसके बाद चालकता, उसके बाद नाभिकीय भौतिकी को कवर करेंगे। अगला चैप्टर है कंप्यूटर एवं सूचना प्रौद्योगिकी, उसके बाद अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी। 15वां चैप्टर है रक्षा प्रौद्योगिकी। आगे देखेंगे, उसके बाद आ जाएगा प्रमुख वैज्ञानिक एवं आविष्कार, उसके बाद हम देखेंगे विविध। इसके साथ ही साथ MCQ को सॉल्व करेंगे और क्वेश्चनों को भी सॉल्व करते हुए चलेंगे तथा विगत वर्षों में पूछे गए सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को भी देखेंगे। तो देर न करते हुए शुरू करते हैं अपनी क्लास को, जिसमें थ्योरी भी होगी और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी होंगे। हमारा पहला चैप्टर है मात्रक तथा इकाई। नोट्स में देखते हैं क्या है। किसी भी भौतिक राशि को मापने के लिए उस राशि के एक निश्चित परिमाण को मानक मान लेते हैं तथा इस मानक को कोई नाम दे देते हैं, इसी को उस राशि का मात्रक कहते हैं। एक बार फिर से देखते हैं, किसी भी भौतिक राशि को मापने के लिए उस राशि के एक निश्चित परिमाण को मानक मान लेते हैं तथा इस मानक को कोई ना कोई नाम दे देते हैं, उस राशि को ही मात्रक कहते हैं। भौतिक राशियों के मापन के लिए निम्नलिखित चार पद्धतियां हैं। पहली कौन सी है? CGS पद्धति। दूसरी क्या हो जाएगी? FPS पद्धति, और तीसरी क्या हो जाएगी? MKS पद्धति। तो सबसे पहले देखते हैं CGS पद्धति। इस पद्धति में लंबाई, द्रव्यमान तथा समय के मात्रक क्रमशः होंगे। लंबाई का मात्रक क्या होगा? सेंटीमीटर। द्रव्यमान का मात्रक होगा ग्राम और समय का मात्रक होगा सेकंड। इसलिए इसे सेंटीमीटर, ग्राम, सेकंड या CGS पद्धति कहते हैं। CGS पद्धति को फ्रेंच या मीट्रिक पद्धति भी कहते हैं। CGS पद्धति को फ्रेंच या मीट्रिक पद्धति भी कहते हैं। आगे देखते हैं, आगे देखते हैं नोट में क्या है। यांत्रिकी में आने वाली सभी भौतिक राशियों को लंबाई, द्रव्यमान तथा समय के मात्रकों में व्यक्त किया जाता है। यांत्रिकी में आने वाली सभी भौतिक राशियों को लंबाई, द्रव्यमान तथा समय के मात्रकों में व्यक्त किया जाता है। इन तीनों राशियों के मात्रक एक दूसरे से पूर्णतया स्वतंत्र हैं तथा इनमें से किसी एक को किसी अन्य मात्रक में बदला अथवा उससे संबंधित नहीं किया जा सकता है। अतः इन राशियों को मूल राशियां कहते हैं तथा इनके मात्रकों को मूल मात्रक कहते हैं। आगे देखेंगे यह PS पद्धति, इसे ब्रिटिश पद्धति भी कहते हैं। MKS पद्धति को फ्रेंच पद्धति कहते थे और इसे ब्रिटिश पद्धति कहते हैं। इस पद्धति में लंबाई, द्रव्यमान और समय के मात्रक क्रमशः होंगे। लंबाई का मात्रक होगा फुट और द्रव्यमान का मात्रक होगा पाउंड और समय का मात्रक होगा सेकंड होते हैं। आगे पद्धति है MKS पद्धति। इस पद्धति में लंबाई, द्रव्यमान और समय के मात्रक क्रमशः होंगे मीटर, किलोग्राम एवं सेकंड। द्रव्यमान का मात्रक होगा किलोग्राम, लंबाई का मात्रक मीटर होगा तथा समय का मात्रक सेकंड होगा। चौथा है SI पद्धति। वर्ष 1960 में पेरिस में अंतर्राष्ट्रीय माप तौल के महाअधिवेशन में इस पद्धति को स्वीकार किया गया। वर्तमान में इसी पद्धति का प्रयोग किया जाता है। इस पद्धति में 7 मूल मात्रक हैं। SI पद्धति वर्ष 1960 में पेरिस में अंतर्राष्ट्रीय माप तौल के महाअधिवेशन में इस पद्धति को स्वीकार किया गया था। वर्तमान में इसी पद्धति का प्रयोग किया जाता है। इस पद्धति में 7 मूल मात्रक होते हैं। अब देखते हैं कौन कौन से 7 मूल मात्रक हैं। अब देखते हैं मूल मात्रक। एक तरफ भौतिक राशि होगी, उसके बाद उसके मूल मात्रक होंगे और उसके संकेत होंगे। लंबाई का मात्रक क्या होता है? मीटर। लंबाई किस में मापी जाती है? मीटर में। इसका संकेत होगा M। द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम, इसका संकेत होगा kg। समय का मात्रक सेकंड होगा, जिसका संकेत S होगा। तापमान का मात्रक केल्विन होगा या ताप का मात्रक केल्विन होगा, जिसका संकेत K होगा। विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर होता है, इसका A होगा। ज्योति तीव्रता का मात्रक कैंडेला, जिसका CD होगा। क्या होगा? CD, kind. उसके बाद पदार्थ का मात्रक होता है, यह पदार्थ का परिमाण जो होता है मोल में नापा जाता है, इसका मात्रक या संकेत मोल होगा। स्पष्ट है कि उपरोक्त 7 मूल मात्रक लंबाई, द्रव्यमान, समय, ताप, विद्युत धारा, ज्योति तीव्रता तथा पदार्थ के परिमाण के मात्रकों पर आधारित मात्रक पद्धति को अंतर्राष्ट्रीय मात्रक पद्धति कहते हैं।
लंबाई का मात्रक क्या होगा? मीटर। द्रव्यमान का किलोग्राम, समय का सेकंड, ताप का केल्विन, विद्युत धारा का एम्पियर, ज्योति तीव्रता का कैंडेला, पदार्थ की मात्रा मोल में मापी जाती है। एक बार फिर से देखते हैं, लंबाई का मीटर, द्रव्यमान का किलोग्राम, समय का सेकंड, ताप का केल्विन, विद्युत धारा का एम्पियर, ज्योति तीव्रता का कैंडेला, पदार्थ के परिमाण मोल में मापा जाता है। आगे देखेंगे, आगे देखते हैं मीटर की परिभाषा। मीटर की परिभाषा देखते हैं। नई परिभाषा के तहत 1 मीटर वह दूरी है जो निर्वात में प्रकाश की किरण सेकंड के 1/29 97 92 458 वे हिस्से में तय करती है। क्या है कि नई परिभाषा के तहत 1 मीटर वह दूरी है जो निर्वात में प्रकाश की किरण सेकंड के 1/29.97 हिस्से में तय करती है। किलोग्राम की परिभाषा क्या होगी? 1 किलोग्राम पेरिस में रखे प्लेटिनम इरेडियम के एक विशेष टुकड़े का द्रव्यमान माना गया है। 1 किलोग्राम, किलोग्राम की परिभाषा क्या होगी? 1 किलोग्राम पेरिस में रखे प्लेटिनम इरेडियम के एक विशेष टुकड़े का द्रव्यमान माना गया है। व्यवहार में 1 किलोग्राम 4 डिग्री सेंटीग्रेड के 1 लीटर जल का द्रव्यमान होता है। क्या होता है? 1 किलोग्राम 4 डिग्री सेंटीग्रेड के 1 लीटर जल का द्रव्यमान होता है। हालांकि मई 2019 से भारत सहित विश्व के 101 देशों ने किलोग्राम की नई परिभाषा को अपना लिया है। अब 1 किलोग्राम को प्लांक नियतांक के आधार पर मापा जाता है। अब किस आधार पर मापा जाता है? 1 किलोग्राम को प्लांक नियतांक के आधार पर मापा जाता है। सेकंड की परिभाषा क्या होगी? 1 सेकंड वह समयांतराल है, 1 सेकंड वह समयांतराल है जिसमें परमाणु घड़ी में सीजियम 133 परमाणु 9 192 63 1770 कंपन करता है। अब आगे देखते हैं एम्पियर की परिभाषा क्या है। 1 एम्पियर विद्युत धारा वह धारा है जो निर्वात में 1 मीटर की दूरी पर स्थित दो सीधे अत्यंत लंबाई के समांतर तारों में प्रवाहित होने पर प्रत्येक तार की प्रति मीटर लंबाई पर तारों के बीच 2 × 10⁻⁷ न्यूटन का बल उत्पन्न करती है। मई 2019 में अंगीकृत नई परिभाषा के तहत एम्पियर मूल विद्युत आवेश इलेक्ट्रॉनिक चार्ज के आधार पर परिभाषित किया जाएगा। केल्विन की परिभाषा क्या है? एक केल्विन जल के त्रिक बिंदु अर्थात ट्रिपल पॉइंट के ऊष्मागतिक ताप का 1/273वां भाग है। क्या है? एक केल्विन जल के त्रिक बिंदु के ऊष्मागतिकी ताप का 1/273वां भाग है। मई 2019 से अंगीकृत नई परिभाषा के तहत केल्विन को वोल्टेज मैन नियतांक द्वारा परिभाषित किया जाता है। केल्विन को वोल्टेज मैन नियतांक द्वारा परिभाषित किया जाता है। आगे देखते हैं, अब देखते हैं कैंडेला की परिभाषा। तो कैंडेला की परिभाषा क्या है? किसी निश्चित दिशा में किसी प्रकाश स्रोत की ज्योति तीव्रता एक कैंडेला तब कही जाती है जब यह स्रोत उस दिशा में 540 × 10⁻¹² हर्ट्ज या आवृत्ति तथा 1/683 वाट प्रति स्टेरेडियन तीव्रता का एक वर्णीय प्रकाश उत्सर्जित करता है। कैंडेला की परिभाषा क्या है? किसी निश्चित दिशा में किसी प्रकाश स्रोत के ज्योति तीव्रता एक कैंडेला तब कही जाती है जब वह स्रोत उस दिशा में 540 × 10⁻¹² हर्ट्ज आवृत्ति तथा 1/683 वाट बटे स्टेरेडियन तीव्रता का एक वर्गीय की प्रकाश उत्सर्जित करता है। आगे देखते हैं, एक तरफ भौतिक राशि है, दूसरे तरफ व्युत्पन्न मात्रक है। आयतन, आयतन क्या होगी? लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई। तो इसका व्युत्पन्न मात्रक क्या होगा? लंबाई का मीटर होता है, चौड़ाई का भी मीटर होगा और ऊंचाई का भी मीटर होगा। तो क्या हो जाएगा? मीटर क्यूब हो जाएगा। इसके बाद घनत्व का मात्रक क्या होता है? घनत्व का क्या होगा? द्रव्यमान बटे आयतन। द्रव्यमान किसमें नापा जाता है? किलोग्राम में, आयतन मीटर क्यूब में मापा जाएगा। तो इसका हो जाएगा किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब या किलोग्राम इंटू मीटर की घात -3। वेग का क्या हो जाएगा? वेग का होगा विस्थापन बटे समय अंतराल। विस्थापन दूरी में मापा जाता है तो दूरी का क्या होगा? मीटर, और समय का क्या होगा? सेकंड। तो इसका हो जाएगा मीटर प्रति सेकंड या मीटर इंटू सेकंड इनवर्स। उसके बाद त्वरण का क्या हो जाएगा? वेग परिवर्तन बटे समय अंतराल। तो वेग परिवर्तन किस में मापा जाता है? वेग परिवर्तन मीटर प्रति सेकंड में मापा जाता है और समय का सेकंड वैसे भी होगा। तो इसका क्या हो जाएगा? तीसरा पद ऊपर चला जाएगा तो मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर हो जाएगा। त्वरण का मात्रा क्या हो जाएगा? मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। आगे देखते हैं, बल का मात्रा क्या होगा? द्रव्यमान गुणे त्वरण, और द्रव्यमान का क्या होगा? किलोग्राम। क्या होगा? किलोग्राम। और त्वरण का क्या था? मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो इसका हो जाएगा किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, और इसे न्यूटन भी कहते हैं। बल का मात्रक, व्युत्पन्न मात्रक क्या होगा? न्यूटन। तो आगे देखते हैं कार्य का क्या होगा? बल गुणे विस्थापन। कार्य का क्या होगा? बल गुणे विस्थापन। और बल का मात्रक क्या होता है? न्यूटन। विस्थापन का क्या होगा? मीटर। तो कार्य का मात्रक क्या हो जाएगा? Newton metre. कार्य का क्या होगा? Newton metre. कार्य को मात्रक जूल भी होता है तो इसे जूल भी कहते हैं। न्यूटन मीटर को क्या कहेंगे? जूल भी कहेंगे। आगे देखते हैं शक्ति का। शक्ति का मात्रक क्या बनेगा? शक्ति का क्या होगा? कार्य बटे समय। तो कार्य का मात्रक क्या होता है? अभी बताया गया कार्य का मात्रक जूल होगा। और समय का क्या होगा? सेकंड। तो जूल प्रति सेकंड होगा। तो शक्ति का मात्रक क्या होगा? जूल प्रति सेकंड। इसे वाट भी कहते हैं। शक्ति का मात्रक वाट भी होगा। आगे देखते हैं समतल कोण का। समतल कोण का क्या होगा? रेडियन। और घन कोण का क्या होगा? स्टेरेडियन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। समतल कोण का क्या होगा? रेडियन। और घन कोण का क्या होगा? स्टेरेडियन। आगे देखते हैं मोल की परिभाषा क्या है। एक मोल किसी पदार्थ की वह मात्रा है जिसमें एक पदार्थ के अवयवों की संख्या कार्बन 12 के 0.012 किलोग्राम में परमाणुओं की संख्या के बराबर है। एक बार फिर से देखते हैं। एक मोल, एक बार फिर से देखते हैं। एक मोल किसी पदार्थ की वह मात्रा है जिसमें उस पदार्थ के अवयवों की संख्या कार्बन 12 के 0.012 किलोग्राम में परमाणुओं की संख्या के बराबर है। मई 2019 से अंगीकृत नई परिभाषा के तहत मोल को अवोगाद्रो नियतांक द्वारा परिभाषित किया जाता है। देखते हैं मई 2019 से अंगीकृत नई परिभाषा के तहत मोल को अवोगाद्रो नियतांक द्वारा परिभाषित किया जाता है। उसके बाद देखते हैं व्युत्पन्न मात्रक। व्युत्पन्न मात्रक कौन कौन से? लंबाई, द्रव्यमान, समय, विद्युत धारा, ताप, ज्योति तीव्रता तथा पदार्थ के परिमाण के अतिरिक्त अन्य सभी भौतिक राशियों के मात्रक एक अथवा अधिक मूल मात्रकों पर उपयुक्त घातें लगाकर प्राप्त किए जाते हैं। ऐसे मात्रकों को मूल मात्रक या ऐसे मात्रकों को व्युत्पन्न मात्रक कहते हैं। कौन कौन से मात्रकों को छोड़कर? लंबाई, द्रव्यमान, समय, विद्युत धारा, ताप, ज्योति तीव्रता तथा पदार्थ के परिमाण को छोड़कर बाकी सभी व्युत्पन्न मात्रक के अंतर्गत आएंगे। आगे देखते हैं, अब करेंगे हम प्रश्नोत्तरी। तो हमारा पहला क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से कौन सी मूल भौतिक राशि है? तो कौन सी मूल भौतिक राशि है? विद्युत धारा। बल का क्या होगा? न्यूटन होगा। बल का मात्रा क्या होगा? न्यूटन। वेग का क्या होगा?
वेग का क्या होगा? मीटर प्रति सेकंड होगा। कार्य का मात्रक क्या होगा? जूल होता है। विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है? एम्पियर होता है। विद्युत धारा का मात्रक क्या होगा? एम्पियर। तो पूछा गया है कौन मूल भौतिक राशि है, तो कौन मूल भौतिक राशि है? मूल भौतिक राशि कितनी है? टोटल 7 है। 7 में हमारे कौन से शामिल है? विद्युत धारा। तो इसका मूल मात्रक क्या हो जाएगा? एम्पियर। विद्युत धारा का मात्रक क्या होगा? एम्पियर। और मूल भौतिक राशि कौन सी है? विद्युत धारा है। तो इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। कौन कौन सी मूल भौतिक राशि है? कौन कौन सी मूल भौतिक राशि है? लंबाई, द्रव्यमान, समय, ताप, विद्युत धारा, ज्योति तीव्रता, पदार्थ की परिमाण, 7 मूल भौतिक राशियां हैं। मूल राशियों के मात्रक एक दूसरे से पूर्णतः स्वतंत्र हैं तथा इनमें से किसी एक को किसी अन्य मात्रक में बदला अथवा उससे संबंधित नहीं किया जा सकता है। मूल मात्रक जो मतलब कि स्वतंत्र मात्रक है, ये किसी एक दूसरे में मिलती नहीं है। उसके बाद आगे देखते हैं।